ऑन एयर बेनकाब हुए पत्रकार राजदीप सरदेसाई। उद्धव ठाकरे ने जनता के सामने खोल दी राजदीप सरदेसाई की पोल। उद्धव ने बताया, राजदीप देते हैं सरकार के खिलाफ मुद्दा। BJP ने राजदीप सरदेसाई की उधेड़ी बखिया। राजदीप जैसे पत्रकारों को क्या कहते हैं BJP? नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। महाराष्ट्र में 20 तारीख को voting होने वाली है और इससे ठीक पहले सोशल मीडिया पर एक इंटरव्यू का क्लिप वायरल हो रहा है, जिसे लेकर तरह तरह के रिएक्शन देखने के लिए मिल रहे हैं। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। इस इंटरव्यू के क्लिप में राजदीप सरदेसाई उद्धव ठाकरे का इंटरव्यू ले रहे हैं और इसी दौरान उद्धव ठाकरे कुछ ऐसा कहते हैं जिसका मुद्दा बन चुका है। दरअसल उद्धव ठाकरे इस दौरान ये कहते नजर आते हैं कि आपने तो मुझे अमरावती का वो क्लिप भेजा था जिसकी चर्चा, जिसके बारे में मैंने ऑन स्टेज जो है इसके बारे में बात की, जनसभाओं में इसे लेकर मैंने जो है चीजें कही है, आप ही बताइए कि किस तरीके के हालात थे वहां पर। और उसके बाद राजदीप सरदेसाई कहते नजर आए आ रहे हैं कि हाँ हाँ मैं बस उसी मुद्दे पर जाने वाला था, बहुत ही ज्यादा खराब हालात है। बस यही वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बना हुआ है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि राजदीप सरदेसाई जब कहीं जाते हैं, पत्रकारिता करते हैं, तो पत्रकारिता करने के दौरान उन्हें जब कोई मुद्दे मिल जाते हैं तो उन मुद्दों को वो सीधा उद्धव ठाकरे या फिर शायद शरद पवार को भी फॉरवर्ड कर देते हैं, ताकि उन मुद्दों का इस्तेमाल वो अपनी जनसभाओं में कर सके, उन मुद्दों का इस्तेमाल वो सरकार के खिलाफ कर सके। इन शॉर्ट अगर कहे तो Modi सरकार के खिलाफ, यूं कहिए महायुति के खिलाफ या BJP के खिलाफ जो भी मुद्दे राजदीप सरदेसाई को मिलते हैं वो उद्धव ठाकरे, शरद पवार जैसे नेताओं को फोन के जरिए ट्रांसफर कर देते हैं और साथ ही साथ वीडियो क्लिप भी भेजते हैं ताकि वो इन मुद्दों को जनसभाओं में, जनता के सामने, लोगों के सामने उठा सके। अब इस तरीके से जो ये वीडियो वायरल हो रहा है, इस वीडियो पर लोगों के रिएक्शन तो है ही, साथ ही साथ अब BJP ने भी इस वीडियो को लेकर राजदीप सरदेसाई की जमकर क्लास लगाई है। BJP IT cell के प्रमुख अमित मालविया ने इस वीडियो को एक बार फिर से साझा किया है और साझा करते हुए लिखते हैं कि India टुडे के सीनियर जर्नलिस्ट राजदीप सरदेसाई जो है उद्धव ठाकरे को बात करने के, चर्चा करने के जो पॉइंट्स है वो उन्हें दे रही हैं और बाकी के maha vikas aghadi लीडर्स को भी। और उसके बाद ये पॉइंटिफिकेशन भी करते हैं कि एथिकल जर्नलिज्म क्या होता है, यानी वो कहते रहते हैं कि ये तो गोदी मीडिया है, दूसरे को अलग चीजें कहते हैं और यहाँ पर एथिकल जर्नलिज्म की बात करते हैं। वो ये भी कह रही हैं कि जो लोग उनसे बेहतरीन जर्नलिज्म करते हैं, पत्रकारिता करते हैं, जो बेहतर जर्नलिस्ट हैं उनसे, उनको ये गोदी मीडिया कहते हैं। तो राजदीप जैसे पत्रकारों को आखिर क्या कहते हैं। वहीं आपको बता दें कि ये जो वीडियो सामने आया है इस पर पत्रकारों के भी रिएक्शन है। अशोक श्रीवास्तव ने भी इस वीडियो को साझा किया। क्या लिख रही हैं वो? लिखते हैं कि राजदीप सरदेसाई चुनाव में India टुडे के लिए जब रिपोर्टिंग करने निकलते हैं तब उन्हें जो नेगेटिव स्टोरी मिलती है वो उद्धव ठाकरे और शायद शरद पवार को भी भेज देते हैं और ये नेता अपनी सभाओं में से उठाते हैं असली गोदी मीडिया। यानी यहाँ पर भी उन्होंने इन पर तंज मारा है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो उद्धव ठाकरे या maha vikas aghadi या विपक्ष के नेता, ये गोदी मीडिया का शब्द जो है उनका ही इन्वेंशन है। और ये कहते हैं कि जो सरकार के लिए दिखाते हैं वो तो गोदी मीडिया है, उनके पास जो चीजें मिलती है वो गोदी मीडिया के हिसाब से चीजें चलती है, नैरेटिव जो है गोदी मीडिया के हिसाब से सेट की जाती है। लेकिन यहाँ पर पत्रकारिता का स्तर राजदीप सरदेसाई का देखिए कि अगर कोई नेगेटिव स्टोरी मिल जाती है तो उसे सीधा क्लिप के साथ फॉरवर्ड कर दिया जाता है। अमरावती का जिक्र आपने उद्धव ठाकरे की जनसभाओं में कई बार सुना होगा, लेकिन आज आप समझ पा रहे होंगे कि अमरावती का जो ये जिक्र उद्धव ठाकरे की जनसभाओं में होता है, इसके पीछे का मास्टरमाइंड कौन है? कोई और नहीं बल्कि पत्रकार राजदीप सरदेसाई हैं, जो उद्धव ठाकरे जैसे नेताओं को ये पॉइंटर्स भेजते हैं कि अपनी जनसभाओं में आपको किन पॉइंट्स का इस्तेमाल करना है, सरकार के खिलाफ आपको क्या नैरेटिव सेट करना है, क्या आपको बोलना है, क्या आपको दिखाना है, सरकार को नीचे किस तरीके से लाना है। यानी पर्दे के पीछे उद्धव ठाकरे जैसे नेताओं को पॉइंट देने का काम, मुद्दा देने का काम जो है राजदीप सरदेसाई जैसे पत्रकारों द्वारा किया जा रहा है। और साफ तौर पर ऑन एयर इस बात का खुलासा उद्धव ठाकरे ही कर देते हैं। ऐसे में आपको बता दें कि राजदीप सरदेसाई के साथ ही साथ उनकी पत्नी सागरिका का नाम भी आपने खूब सुना होगा। जब वो पत्रकारिता करती थी तब वो कहती थी हम निष्पक्ष पत्रकार हैं, हम कभी जो है Politics ज्वाइन नहीं करेंगे, हम किसी साइड नहीं जाएंगे। और उसके बाद अब तृणमूल Congress से सांसद है, सरकार के खिलाफ खुलकर बोलती हैं और खूब ज्यादा बोलती हैं, कई बार अपने बयानों में फंस भी जाती हैं। तो आप देखिए कि जो पत्रकारिता की बात करते हैं, जो निष्पक्ष पत्रकारिता की बात करते थे, उनकी निष्पक्षता जो है अब ऑन एयर जनता के सामने कुछ इस कदर बेनकाब हो रही है। कुछ लोगों के अगर हम कमेंट्स पढ़े तो कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि उद्धव ठाकरे ने गलती से अपने मुंह से यह कबूल कर लिया। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि उद्धव ठाकरे जैसे नेताओं के पास दिमाग की भी इतनी कमी है कि वो अपने ही आका को आम जनता के सामने एक्सपोज कर रहे हैं और ये भी बता दे रहे हैं कि ये तो पत्रकार मुझे पॉइंटर्स भेजते हैं, ये पत्रकार मुझे बताते हैं कि मुझे जनसभाओं में क्या कहना है। क्योंकि स्पष्ट तौर पर उद्धव ठाकरे ये बात कहते हैं कि आपने जो मुझे अमरावती का क्लिप भेजा था, जिसके बारे में मैंने जनसभा में ऑन the spot बात भी की, कितनी वहां पर जो स्थिति खराब है जरा बताइए।
जो इंटरव्यू ले रहा है इनको ये कह रहे हैं कि जरा बताइए, और उसके बाद राजदीप सरदेसाई इन्हें रिप्लाई बैक करते हैं और ये कहते हैं हाँ हाँ बहुत ज्यादा स्थिति जो है खराब थी, मैं बस उसी पॉइंट पे आ रहा था। यानी उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी सोच रखा था कि जो मैंने इन्हें वीडियो भेज रखा है इस वीडियो पर भी थोड़ी लंबी चर्चा हो जाए, क्योंकि उद्धव ठाकरे खुद से तो कुछ बोल नहीं पाएंगे। अब लोग कह रहे हैं कि अब राजदीप सरदेसाई जैसे पत्रकारों का स्पाइन जो है जर्नलिज्म को लेकर खत्म हो चुका है और उद्धव ठाकरे को तो एक स्पाइनलेस नेता जो है कहा ही जाता है। अब ऐसे में जो कमेंट सेक्शन है वो यही कह रही हैं कि कमेंट में लोग ये कह रही हैं कि किस तरीके के जो है पॉलिटिशियन हैं, किस तरीके के ये लोग हैं और किस तरीके की पत्रकारिता है जो इतनी ज़्यादा अंधी हो चुकी है कि सरकार के खिलाफ उद्धव जैसे राजनेताओं को मुद्दा देने का काम कर रही हैं। एक और हैंडल है, उन्होंने भी इसी तरीके से लिखा है, अमिताभ चौधरी ने भी इस वीडियो को साझा किया है और वीडियो को साझा करके उन्होंने भी राजदीप सरदेसाई पर तंज मारा है। क्या लिखते हैं वो वो यहाँ पर लिख रही हैं, India टुडे के वरिष्ठ पत्रकार राजदीप सरदेसाई महाराष्ट्र चुनाव के लिए एक इंटरव्यू के दौरान उद्धव ठाकरे और अन्य MVA नेताओं को जो है फीड दे रहे हैं। यानी चुनाव का माहौल है, बीस तारीख को voting होने वाली है, लेकिन नेताओं को बोलना क्या है ये बताने वाले राजदीप सरदेसाई है। आगे लिख रहे हैं वो, पत्रकारिता की नैतिकता का प्रवचन देते हैं और अपने से बेहतर पत्रकारों को गोदी मीडिया कहते हैं। कहा है कि राजदीप को सबसे पहले दस जनपद के द्वार पर बंधी जंजीर से बाहर आ जाना चाहिए। तो यहाँ पर भी आप देखिए कि किस तरीके से लोग यहाँ पर इन्हें टॉन्ट मार रही हैं, तंज कस रही हैं और ये कह रही हैं कि निष्पक्ष पत्रकारिता की बात करते हैं, कहते हैं कि हम किसी भी तरीके से जो है किसी की साइड लेकर बात नहीं करते हैं, हम चीज़ें दिखाने का प्रयास करते हैं, हम वो सरकार की चीज़ें बताने का प्रयास करते हैं, हमारा कोई साइड नहीं होता, निष्पक्ष पत्रकारिता करता है। लेकिन जो उनसे बेहतर पत्रकारिता करते हैं उनको ये गोदी मीडिया कहता है। सबसे बड़ी बात है, आपने कई सारे इंटरव्यूज अभी हाल ही में आपने देखे होंगे, चाहे वो इंटरव्यूज devendra fadnavis के हो, चाहे eknath shinde के हो, चाहे Modi के हो, चाहे Amit Shah के हो, लेकिन इन इंटरव्यूज में कभी आपने किसी नेता को ये कहते हुए नहीं सुना होगा जो इनसे इंटरव्यू ले रहे हैं उनको कि अच्छा आपने तो ये मुझे बताया था, अच्छा आपने तो ये कहा था कि मुझे कहना है, या आपने मुझे इसकी वीडियो क्लिप दी थी, या आपने मुझे ये पॉइंट बताया था कि क्या कहना था, या मुझे इस पॉइंट से अवगत कराया था, या मुझे लिख कर भेज दिया था कि आपको ये ये, ये पॉइंट पे कहना है, ये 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 क्वेश्चन जो हम पूछेंगे। तो कहीं ना कहीं उद्धव ठाकरे ने ऑन एयर अपने आप को भी एक्सपोज कर दिया कि उनके पास खुद के कोई मुद्दे नहीं हैं, और साथ ही साथ उन्होंने पत्रकार राजदीप सरदेसाई को भी एक्सपोज कर दिया कि उनको बोलने के लिए भी जो मुद्दे हैं, चाहे जो उनके नेता है महारा जो है महाराष्ट्र में maha vikas aghadi के नेता, उनको भी बोलने के लिए जो मुद्दे हैं वो राजदीप सरदेसाई जैसे निष्पक्ष पत्रकारों द्वारा फीड किए जाते हैं। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है विस्तार से बताया है, उस मामले पर अब आपकी भी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।